कनेरिया कहते हैं केल राहुल जब जिंबाबवे गए तो गंभीर चोट से उबर रहे थे और अब उन्हें इतनी जल्दी एशिया कप के लिए बुलाया जा रहा है। भारत के पास संजू सैमसन की तरह एक खिलाडी है जो वास्तव में अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। वो क्रिकेट खेल रहा है और वो शानदार खिलाडी है। सैमसन को अकसर टीम इंडिया के लिए खेलने का मौका नहीं मिलता था। वो टीम के अंदर और बाहर थे। लेकिन अब जब राहुल द्रविड उनसे इतने परिचित हैं और उनके कौशल से वाकिफ हैं तो उन्हें जाएगा। ऑस्ट्रेलिया में जोश भरा संगीत होगा और केल रहुल उस शैली के संगीत को पसंद करेंगे। भारत को उसे उसकी वर्तमान स्थिती में आने देना चाहिए था लेकिन तर्थ्य यह है कि वो एक बहुत बढ़ा नाम है और अगर उसे नहीं चुना गया होता तो पूरे मीडिया ने सवाल किया होता कि केल रहुल को शामिल क्यों नहीं किया गया गया। क्रिकिट के दृष्टिकौन से केल रहुल को एशिया कप टीम में सनजू सैमसन द्वारा प्रतिस्थापित किया जाना चाहिए था क्योकि रहुल अभी भी अपनी चोट से उबर और उन्हें अपना फॉर्म खोजने के लिए समय चाहिए.